हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यार Rank pushing के एपिसोड नंबर सैंतालीस होने वाला है। तो जैसा कि आप इस टाइम पे मेरा स्कोर देखोगे यार तो पच्चीस हज़ार सात सौ के आसपास है। और फिलहाल तो मैं ग्रैंड मास्टर से उतर चुका हूँ और ग्रैंड मास्टर जो दिखा रहा है वो छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पे दिखा रहा है, मतलब कि लगभग लगभग मैं चार सौ स्कोर अभी पीछे चल रहा हूँ। पाँच छः दिन हो गए यार मैं गेम नहीं खेल रहा हूँ। मैं शादी में गया था, उधर से आया तो फिर इधर तबीयत ख़राब हो गया, तो तबीयत ख़राब होता है तो बिल्कुल भी कुछ भी करने का मन नहीं करता यार, तो इसी चक्कर में गेम भी नहीं खेल रहा था। तो अभी तो मैं थोड़ा बहुत ठीक हो चुका हूँ, लेकिन अभी भी गला बैठा हुआ है मेरा, उतना क्लियर नहीं आवाज़ जा रहा है मेरा जैसा कि पहले जाता था, लेकिन हो जाएगा यार एक दो दिन में और ठीक हो जाऊँगा जल्दी से मैं। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। इस मैच को मैं शायद तक कल ही खेला था, मतलब कल ही रिकॉर्ड किया था और मैं मास्टर में उतर चुका हूँ यार। तो ये मास्टर का गेम प्ले होने वाला है, जैसा कि आप लास्ट में आपको देखने को मिल जाएगा। और मैं स्टैंडर्ड में खेलता हूँ, इसलिए वो लेफ्ट साइड में ऊपर की तरफ आपको कुछ भी शो नहीं हो रहा है, बस रैंक लिखा आ रहा है। और स्टैंडर्ड में खेलने से फ़ोन थोड़ा ठीक ठाक चलता है यार, नहीं तो बहुत ज़्यादा लैग करने लगता है मेरा फ़ोन जो है। ये लाइव स्ट्रीम जब से ऑन किया हूँ ना तब से ये ऐसा सीन हो रहा है, अगर पहले तो अच्छा से चलता था। तो इधर मैं ब्लू जोन में जा रहा था यार, इधर से आराम से लूट वगैरह मैं करूँगा, तो थोड़ा वीडियो का पार्ट मैंने कट कर दिया। इधर मेरे को एक भी बंदा देखने को नहीं मिला यार, क्योंकि ब्लू जोन काफ़ी ज़्यादा दूर में था। तो इधर ऐसे दूर में बनता है ना तो काफ़ी ज़्यादा कम चांस रहता है बंदे आने का। तो इधर से एक मैंने हिट लिस्ट जो है परचेस कर लिया। अब काफ़ी बंदों की इसका जो है यूज़ पता नहीं होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ। ये बंदों का लोकेशन दिखाता है यार, आपको अभी देखना, मैं मैप को ओपन करके दिखा देता हूँ। मैप में जो आपको रेड रेड दिख रहा है ना, वो वहाँ पर बंदा मिल ही जाएगा आपको। अब इसका जो टाइम रहता है वो चार मिनट रहता है। चार मिनट के अंदर में आपको वो बंदा मारना है, नहीं तो फिर ये एक्सपायर हो जाता है समझ लो। तो मैप में जो रेड रेड आ रहा है ना, रेड रेड जो सर्कल बन रहा है, वहीं पर बंदा मेरे को मिलेगा। तो इधर से मैंने गाड़ी पकड़ लिया और देन उसको चलते हैं मारने के लिए। मतलब उसके आसपास ही बंदा मिलता है, मतलब एकदम एग्जैक्ट लोकेशन नहीं बताता है, लेकिन आपको पता चल ही जाएगा यार कि आखिर बंदा कहाँ पर है। मतलब जब आप उस सर्कल के नज़दीक में जाओगे ना तो वो सर्कल और छोटा हो जाता है। मतलब काफ़ी लोगों को पता ही होगा यार, अब तक तो यूज़ कर लिए भी कर लिए भी होंगे। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, एकदम डिटेल्स में क्यों जा रहा हूँ। तो अभी देखो वो सर्कल मेरे को एकदम पास में ही दिख रहा है, तो मतलब बंदा यहीं पर है, मतलब आसपास ही है। तो चलता हूँ उस सर्कल के अंदर चलता हूँ मैं, और देन उस बंदे को ढूंढ के मैं मारता हूँ यार, क्योंकि अभी तक तो मेरा जीरो ही किला है और इक्कीस बंदे अलाइव है, मतलब मेरे को छोड़कर बीस बंदे बचे।
तो यहाँ पर देखो जैसा कि मैं बोला था सर्कल एकदम से छोटा हो गया है, तो मेरे को लगता है अभी बंदा सिर्फ एल शेप में ही हो सकता है। और मेरे को गन साउंड का मतलब गन स्विच का भी आवाज़ आ चुका था। तो ये बंदा तो इधर बैठा हुआ है भाई, इसको मैंने इजीली मार दिया। एम फोर्टी को मैं तीन चिप लगाकर चलाता हूँ, मेरे को ये एम फोर वन से ज़्यादा बेटर लगता है, मैं इसी को तीन चिप लगाकर चलाता हूँ। अगर आपको ए आर मैगजीन मिल गया है ना तो उसको कभी भी मत छोड़ना भाई। एम फोर्टी में जब ए आर मैगजीन लगता है ना तो लिटरली इतना ज़्यादा रेट ऑफ फायर हो जाता है कि क्या बताऊँ मैं, बंदा मतलब बचेगा ही नहीं यार। सामने वाले बंदे पे अगर आपने फायर कर दिया ना तो बंदा ख़त्म ही हो जाएगा, वो उसको पता ही नहीं चलेगा आप साइलेंसर लगाए हो या नहीं लगाए हो, कोई मतलब मतलब का नहीं है। जब आप बंदे पे फायर करोगे ना तो बंदा ख़त्म ही हो जाएगा, इतना ज़्यादा रेट ऑफ फायर बढ़ जाता है एम फोर्टी का। तो अभी मैं बीमा शक्ति की तरफ जा रहा था ताकि मैं एक और हिट लिस्ट जो है वो परचेस कर सकूं और बंदे ढूंढ के मार सकूं। तो अभी देखो मेरा एक किल तो इस टाइम पे हो चुका है। अब मेरे को बोलने में थोड़ा तकलीफ़ हो रहा है, मतलब प्रॉब्लम हो रहा है यार, तो थोड़ा इधर उधर हो सकता है कमेंट्री, तो थोड़ा इग्नोर मारना भाई, क्योंकि थोड़ा भी तकलीफ़ हो रहा है मेरे को बोलने में। तो सामने देखो मेरे को एक बंदा तो दिख चुका है, ये बंदा वाल लगा चुका है। तो जब भी आप किसी का वाल तोड़ते हो ना तो पूरा अपना मैगजीन खाली मत किया करो भाई, क्योंकि जब आप वाल टूटेगा ना, जब उसका वाल टूटेगा तो आपका गन जो है रिलोड में आ जाएगा। तो ऐसा कभी भी मत करना, आधा एमओ फायर करना, देन उसके बाद फिर से रिलोड करना, फिर मतलब वाल तोड़ने लग जाना। तो इससे ये होगा कि आपका मैगजीन पूरा का पूरा खाली नहीं होगा जब उसका वाल टूटेगा तो। तो ये ट्रिक अच्छा रहता है, काफ़ी लोग यूज़ भी करते होंगे। अगर जिनको पता नहीं है उनको मैं बता देता हूँ कि कभी भी वाल तोड़ते हो तो पूरा अपना मैगजीन खाली मत किया करो। तो अभी देखो मैं हिट लिस्ट परचेस करने आ रहा था, ऊपर से मेरे को एक और बंदा फायर दिया यार। तो अगर मैं अभी परचेस करूँगा तो इसी बंदे का लोकेशन हिट लिस्ट जो है वो बताएगा, रेड जोन इसी के ऊपर बन जाएगा। तो पहले तो इसको मैं मारता हूँ, सामने वो बंदा मेरे को दिख चुका है, इसको लग रहा है मैं अभी भी नीचे में ही हूँ यार, लेकिन इसको मैं घूम के आके मार दिया था। तो अभी फ़िलहाल मेरा चार किलो हो चुका है इस टाइम पे। तो चलता हूँ एक और हिट लिस्ट जो है मैं वेंडिंग मशीन से परचेज करता हूँ। तो एक चीज़ इनका मेरे को काफ़ी गलत लगा भाई, जो एयर ड्रॉप वाला वेंडिंग मशीन गिरता है ना उसमें ये ऑप्शन नहीं रहता भाई हिट लिस्ट परचेस करने का। वो भी तो वेंडिंग मशीन है यार, उसमें भी देना चाहिए, लेकिन नहीं दिए हैं उनमें। मतलब वो जो एयर ड्रॉप वाला वेंडिंग मशीन गिरता है उसमें आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। तो चलो सामने में मेरे को बंदा दिख चुका है, दिखा नहीं है लेकिन सामने में वो बंदा जोन में जा रहा है जैसा कि आप लोग देख सकते हो। और ये जो रेड जोन रहता है ना वो बंदों के मतलब जो बंदा रहता है ना उसके साथ ही साथ जाता है। तो ये भी उधर ही जा रहा है, मतलब जोन के तरफ वो बंदा भाग रहा है यार। तो मेरे को भी मेरे को भी अभी जोन में जाना है, तो मैं भी पीछे पीछे जाता हूँ और पीछे से उस वाले बंदे को मारने का ट्राई करता हूँ। तो अभी देखो इस टाइम पे मेरे को छोड़कर बारह बंदे बचे, मतलब काफ़ी ज़्यादा अभी भी बंदे बचे हुए हैं, मेरे को और ज़्यादा किल करना है। तो सामने मेरे को वो बंदा दिख चुका है, तो इसको भी मैं फिनिश कर दिया हूँ। तो मैक्सिमम चांस रहता है, काफ़ी लोगों को अभी डाउट हो रहा होगा कि रेड जोन तो काफ़ी दूर मतलब काफ़ी एरिया को कैप्चर करता है, तो हमको पता कैसे चलेगा कि आखिर बंदा कहाँ है।
जब आप उसके नज़दीक जाओगे ना रेड जोन के, तो ऑटोमेटिक आपको बंदा दिख ही जाएगा भाई। जैसा कि अभी मेरे को दिख चुका था बंदा जो है वो दिख दिख जाता है भाई, ओपन में रहता है तो घर के अंदर में रहेगा ना तो फुट स्टेप से आप पता लगा सकते हो। घर के अंदर रहता है ना जब बंदा, और एक दो तीन घर रहता है आसपास में आसपास में, तो थोड़ा सा दिक्कत आपको हो सकता है, लेकिन पता लग जाता है यार। अगर बंदा ओपन में है तो इजीली आपको दिख ही जाएगा। तो इधर एक और बंदा मेरे को दिखा तो उसको भी मैंने उड़ा डाला था। तो इसी के साथ अभी मेरा टोटल छः किलो हो चुका था, देख सकते हो आप लोग। और अभी भी मेरे को छोड़कर नौ बंदे बचे यार, मतलब काफ़ी ज़्यादा बंदे अलाइव है इस टाइम पे। कम से कम मेरे को अभी पाँच किलो और करने का मैं ट्राई करता हूँ, दस से ऊपर करने का। तो इधर अभी देखना क्या सीन होता है। मैं ए आर एम और मेरे को उठाना था तो पंद्रह ए आर एम इसमें का छोड़ा और एक मेडिकेट छोड़ा, तो तीस एम ओ मैंने उठा लिया। लेकिन अचानक से ड्रॉप जो लाइट रहता है वो बंद हुआ, तो मेरे को लगा एक और बंदा आ चुका है भाई। गजब का सीन हुआ था यार, दोनों बंदे हम लोग लूट रहे थे ड्रॉप को, लेकिन एक दूसरे को पता ही नहीं था। मेरे को बिल्कुल भी फुट स्टेप नहीं आया था भाई उसको, उसका जो उस वाले बंदे का। लेकिन जब वो लाइट बंद हुआ तो मेरे को लगा बंदा आ गया है, क्या करेगा। तो पीछे देखा तो सच में एक बंदा था भाई, क्या ही लोल मूवमेंट हो गया था। तो यहाँ पर देखो एक और बंदा मेरे को दिखा जो मेरे पे फायर किया था। ये बंदा मेरे पे फायर करने के बाद जोन में जा रहा है यार, पहले इसको जोन में जाना चाहिए था ना, देन उसको ये बाद मेरे से फाइट लेना चाहिए था, लेकिन गलत किया उस बंदे ने। मेरा पिंग तो सही चल रहा है यार, लेकिन मेरा किल कैसे लेट में आया भाई, मेरे को ये समझ में नहीं आया। तो अभी मैं आगे की ओर बढ़ रहा था तभी मेरे को एक और बंदे का फायर आता है, तो इसको भी मैंने एम फोर्टी से फायर करके ये इस वाले बंदे को भी ख़त्म कर दिया। अब मेरे को एम फोर्टी ज़्यादा एम फोर वन से क्यों अच्छा लगता है वो भी आपको मैं बता देता हूँ, क्योंकि इसका डैमेज उससे कहीं ज़्यादा यार, चालीस पैंतालीस का डैमेज करती है, कभी कभी तो साठ साठ का भी डैमेज देता है, पचास साठ का। तो इसलिए मेरे को एम फोर्टी ज़्यादा पसंद आया। और जब इसमें ए आर मैगजीन लगता है ना तो लिटरली एम फोर वन जेड जो रहता है ना उससे भी ज़्यादा रेट ऑफ फायर इसका बढ़ जाता है भाई। तो उससे लाख गुना का ज़्यादा मतलब अच्छा गन बन जाता है, समझ लो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है ये जो एम फोर्टी है अगर ए आर मैगजीन लगा लिए तो। लेकिन नॉर्मल सी बात है यार, ए आर मैगजीन लगाने के बाद रेट ऑफ फायर बढ़ ही जाता है, लेकिन ये जो एम फोर्टी है ना इसका रेट ऑफ फायर कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है, ऐसा मेरे को लगता है भाई ए आर मैगजीन लगाने के बाद। तो अभी छोड़ो यार अब इन सब बातों को मेरे को छोड़कर, अभी दो बंदे और बचे हैं, इनको ढूंढ के मारते हैं। तो इधर पे मेरे को वेंडिंग मशीन दिखा यार, तो इसमें से मैं फोर लेवल का वेस्ट परचेस करने आया था और स्कैनर भी परचेस कर लूँगा यार, ताकि लास्ट वाले बंदे का मेरे को पता जल्दी लग सके, क्योंकि अभी भी जोन काफ़ी बड़ा है लेकिन दो ही बंदे बचे, देख सकते हो उतना भी बड़ा नहीं है लेकिन बड़ा है समझ लो। तो ये बंदा मेरे पे फायर कर ही देता है, इसका नेट चला गया यार, देख सकते हो। तो इसको मैं हेड पे लेकर काफ़ी आसानी से एम टेन से उड़ा दिया था।
तो इसी के साथ अभी मेरा टोटल ग्यारह किलो हो चुका था, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और मेरे को छोड़कर बस एक ही लास्ट का ही बंदा और बचा है, जिसका लोकेशन मेरे को स्कैनर में इस टाइम पे पता लग चुका है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो स्कैनर में वो बंदा मेरे को दिख रहा है यार, वो सामने जो छोटा छोटा झोपड़ी रहता है उसके अंदर छुपा है, ऐसा मेरे को लग रहा है। तो चलते यार उस वाले बंदे को मारने के लिए। तो सामने मेरे को दिख चुका है। तो यहाँ पर देखो यार पचास पचपन उनसठ का डैमेज दे रहा था एम फोर्टी जो है वो। तो इसको मैंने काफ़ी आसानी से उड़ा दिया था, इसके पास वेस्ट नहीं थे इसलिए इतना ज़्यादा डैमेज दे रहा था शायद तक। तो इस वाले मैच में मेरे को बारह किल के साथ काफ़ी आसानी से बुइया मिल चुका था। अब देखता हूँ मेरे को प्लस कितना मिल पाता है। तो इस वाले मैच में मेरे को सैंतालीस का ही प्लस मिला यार, पूरा प्लस नहीं मिला। तो यही था यार आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।